हलो नमस्कार दोस्तों आप सभी का यूटूब के सुपर इंडिया चैनल में एक बार फिर से स्वागत है आज हम इस वीडियो में बात करेंगे सपने में प्याज को खाते देखना प्याज को देखना इसका क्या आर्थ होता है क्या मतलब होता है आने वले दिरों में आपको इ होते हैं सुपन दो प्रकार के होते हैं चोटे सुपन होते हैं जो निद्रा वस्ता में कम समय में देखे जाते हैं तो इसे चोटे सुपन जभी निद्रा खुलने के बाद याद रहते हैं तो इसे सुपन का फल शेगर प्राप्त हो जाता है एक दिन से लेकर एक हफ्ते तक देखे जाते हैं लंबे सुपन होते हैं और निद्रा खुलने के बाद कुछ याद रहते हैं कुछ भूल जाया करते हैं तो इसे सुपनों का फल बहुत कम प्राप्त होता है जो सुपन लंबे याद रहते हैं तो इसे सुपनों का फल एक वरसे चार वरसों तक प्राप्त होता तो चलिए दोस्तों बात करते हैं सुपन फल के बारे में यदि आप सपने में प्याज को खाते देख रहे हैं तो सपने में प्याज को खाना बहुत सुमाना जाता है इसका आर्थ होता है आपको कहीं गड़ा हुआ धन प्राप्त हो सकता है या जमी जायदात का लाप्त हो सकत आपको जब भी सपने में प्याज खाते हुए दिखाई दें तो समझ जाए कि आप आने वाले दिनों में काफी धन संपदा के मालिक बनेगे ये आपके लिए बहुत सुप सपना जोती साथ में बतलाया गया है क्योंकि अचानक प्राप्त होने वाले धन और अचानक मिलने वा मात्रा में तरकी कर जाते हैं आपकी काफी मात्रा में उन्हती होती है और यदि आप सपने में प्याज को रखा हुआ देख रहे हैं तो सपने में प्याज को रखा हुआ भी काफी सुमाना जाता है ये सुपना भी आपके अमीर होने का संकेत करता है कि आप चल दही अमीर हो आपको कहीं न कहीं से यसी नोकरी प्राप्त होगी या सुब समाचार प्राप्त होगा या कहीं न कहीं आपको एसा सहयोग प्राप्त होगा या किसी के द्वारा आपको मदद प्राप्त होगी जो आपके लिए काफी उन्हती देने वाली होती है और यदि आप सपने में प्या जलन होने लगती है तो इस प्रकार के सुपन आपके परिवार में बिवाद होने का संकेत करते हैं कि आपके घर में कोई लड़ाई जगडा होगा या आपस में मन मूटा होगा जिससे आपके परिवार में समस्या उत्पन हो सकती है परन्तु प्याज को खाते देखना और उसक समपदा का संकेत करता है तो हमारे द्वारत दे गई जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए नमस्कार धन्यवाद दोस्तों